हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लाई हूं आपके लिए दो तरह की चटपटी और मज़ेदार रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी। ये रेसिपी जितनी खाने में टेस्टी है उतनी ये बनाने में भी बहुत ही आसान है। आप इसे झटपट से बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पानी वाले फुलके बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें एक कप बेसन डालेंगे। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक पिंच बेकिंग सोडा। फिर इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ हरा धनिया। अब इसको डाल के थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर बनाएंगे। पानी को थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। और अब इसका थिक बैटर बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से थिक बैटर बना लेंगे। बस इसी तरह का बैटर होना चाहिए। अब इसकी पकौड़ियाँ बनाएंगे। अब तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और छोटी-छोटी इसमें पकौड़ियाँ डालेंगे। आप हाथ से भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे स्पून से ही आदत है तो मैं स्पून से ही डाल रही हूँ। तो बहुत छोटी-छोटी पकौड़ियाँ इसमें बनाएंगे। और ये देखिए ये हमारी पकौड़ी बिल्कुल तैयार हो गई। अब हम इन्हें प्लेट में निकालेंगे और अलग रख देंगे। अब बनाएंगे हम इसका तीखा पानी। तो तीखा पानी बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में दो गिलास पानी लेंगे। फिर इसमें हम इमली का पल्प डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच हरी वाली चटनी, जो धनिया और पुदीना की बनाते हैं ना, बस वही वाली डालेंगे। आधा चम्मच हींग पाउडर, आधा चम्मच काला नमक और एक चम्मच डालेंगे सफ़ेद वाला नमक। फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चम्मच आमचूर पाउडर। अब इसको मिला लेंगे अच्छे से। अगर आप मीठा पसंद करते हैं तो इसमें एक चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हरा धनिया चॉप किया हुआ। हम मिला लेंगे अच्छे से और फिर इसके ऊपर डालेंगे हम चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर डालेंगे तो इसको देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो अब ये हमारा पानी बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसमें पकौड़े डालेंगे। ये पकौड़ी जो बनाई है हमने, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनाई है। इसको सादा पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है, पर इसी पानी में इस तरह से डाल देंगे और फिर अब सर्व करेंगे। तो इन पकौड़ियों को इसी तरह से पानी में डाले रहेंगे तो और भी सॉफ्ट हो जाएंगी। तो देख सकते हैं आप कितनी सॉफ्ट पकौड़ी बनी है हमारी। और पानी, पानी को देख के तो बस मुंह में पानी ही आ जाएगा। तो अगर आपको दाल को भिगोना पीसना झंझट लगता है तो इस तरह से आप बहुत ही जल्दी से पानी वाले फुलके यानी कि पानी वाले पकौड़े बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपने ये रेसिपी नहीं ट्राई करी है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और झटपट से तैयार होने वाली ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। दही फुल्की बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल लेंगे, उसमें एक कप बेसन डालेंगे। फिर इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच अजवाइन डालेंगे हाथों से क्रश करके। फिर इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे चॉप किया हुआ। आधा चम्मच इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे।
फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर तैयार करेंगे। इसका पतला घोल तैयार करेंगे। ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही पतला होना चाहिए। तो इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा मुझे और गाढ़ा लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया। बस इसी तरह का हमें बैटर तैयार करना है। अब हम इसकी दही तैयार करेंगे। एक कप दही लेंगे और इसे विस्कर से फेंटेंगे। दही को बिल्कुल स्मूथ कर देना है। एक चम्मच शुगर पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच इसमें काला नमक डाल देंगे। फिर मिला लेंगे इसे। बस अब इसमें और कुछ नहीं डालेंगे, ये दही हमारी तैयार हो गई। अब हम बेसन के फुलके तैयार करेंगे। तो ये तेल मैंने गर्म होने रख दिया था। गैस के फ्लेम को मीडियम पर करेंगे और एक एक चम्मच करके हम बैटर को डालते जाएंगे। तो इसकी जो पकौड़ी बनेगी ना, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनाएंगे, इसको छोटी छोटी बनाएंगे। ये देखिए, बस इसी तरह से हमारी पकौड़ियाँ तैयार हो गई। ये पकौड़ियाँ इतनी सॉफ्ट बनती हैं कि आपको इसको पानी में डालने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है पकौड़ियाँ। सारी पकौड़ियाँ हमारी तैयार हो गई। अब हम इसका तड़का तैयार करेंगे। एक पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें डालेंगे थोड़ी सी राई, एक सूखी लाल मिर्च तोड़ के डाल देंगे और कड़ी पत्ता डाल देंगे। मिला लेंगे इसे, हमारा तड़का तैयार हो गया। अब हम सर्व करेंगे। अब हम एक बाउल में डालेंगे सारी पकौड़ियों को और इसके ऊपर हम दही डालेंगे। जैसे हम दही बड़े तैयार करते हैं, बस बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे तैयार करना है। ये देखिए, सारी दही हमने इसके ऊपर कवर कर दी। अब तीन से चार चम्मच इसमें मीठी चटनी डाल देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। आप चाहे तो इसमें भुना हुआ जीरा भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा हरा धनिया से इसे गार्निश करेंगे। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे जो हमने तैयार किया था। इसे आप ज़रूर लगाएं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब हमारे दही के फुलके बिल्कुल तैयार हो गए खाने के लिए। ये इतने सॉफ्ट और इतने टेस्टी बनते हैं ना कि आप जो दही बड़े जो खाते हैं मूंग दाल वाले, वो भी भूल जाएंगे। और बनाने में ये इतने आसान है कि आप कभी भी इसे बना के खा सकते हैं। अगर आपके घर मेहमान अचानक आ जाएं तो इसे बना के उन्हें खिलाएंगे तो उन्हें भी बहुत पसंद आएंगे। तो दही फुलके की ये रेसिपी आपने कभी ट्राई नहीं की है तो आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी और आप इसे रोज़ बनाएंगे। और अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।